रेनबो चैनल की ओर से सतरंगी नमस्कार। इस वीडियो में मर्केटर प्रक्षेप का निर्माण करना आपको आसान तरीके से समझाया जाएगा।
आज आपको इस वीडियो के माध्यम से मर्केटर प्रक्षेप यानी बेलनाकार यथाकृतिक प्रक्षेप की रचना करनी सिखाई जाएगी। इसके लिए आपके सामने ये प्रश्न दिया गया, आर एफ एक अनुपात दो सौ पचास करोड़ मापनी पर संसार का मानचित्र मानचित्र बनाने के लिए एक बेलनाकार यथाकृतिक मर्केटर प्रक्षेप बनाइए जिसमें अंतराल 20 डिग्री हो, यानी देशांतर और अक्षांतर अक्षांश रेखाओं में अंतराल 20 डिग्री का इंटरवल इसमें लेना है। आपको ध्यान है कि gerardus Mercator द्वारा पंद्रह सौ उनसठ में इस प्रक्षेप को बनाया गया था और इन्हीं के नाम पर यह मर्केटर प्रक्षेप जाना जाता है। इसमें चार भी स्टेप है, उसमें ये प्रश्न आप हल करेंगे। तो इसमें पहला है R radius of reduce earth, यानी लघुकृत गोले का जो अर्धव्यास यानी जो त्रिज्या है वो निकालेंगे। अन्य प्रश्नों की भांति तो इसमें कैलकुलेट करने पर यह आता है दो दशमलव पाँच चार सेंटीमीटर, तो ये त्रिज्या आएगी और त्रिज्या जो आगे के आगामी सूत्र है उसमें काम ली जाएगी। दूसरी स्टेप है भूमध्य रेखा की लंबाई, जिसको टू पाई आर द्वारा निकाला जाता है, क्योंकि ये बेलनाकार प्रक्षेप ही है तो इसलिए ये जो भूमध्य की भूमध्य रेखा की लंबाई जो ये टू पाई आर के बराबर होगी, दो गुणा बाईस बटा सात, आर अभी हमने प्राप्त किया था ये, तो बटा सात, इसको कैलकुलेट करेंगे तो भूमध्य रेखा की लंबाई आएगी पंद्रह दशमलव नौ छः सेंटीमीटर। और अगली तीसरी स्टेप है, इसमें देखिए आप दिए गए अंतराल यानी अंतराल इंटरवल क्वेश्चन में 20 डिग्री का दिया है, तो अंतराल दिए गए अंतराल पर दो संलग्न देशांतरों के बीच यानी देशांतर देशांतरों के बीच प्रक्षेप में दूरी कितनी होगी, तो इसमें सूत्र दिया गया है टू पाई आर गुणा बीस, बीस मतलब यहाँ इंटरवल क्वेश्चन में बीस बीस डिग्री का दिया है तो यहाँ आप पंद्रह दिया है तो पंद्रह लिख लीजिए, यदि दस दिया है तो दस का लिख लीजिएगा। तो यहाँ बीस डिग्री जो यहाँ दे रखा है ये ये क्वेश्चन में दिया गया अंतराल आपको लिखना है बटा तीन सौ साठ। और टू पाई आर का मान हम हमने इस पूर्व बिंदु में हल किया था टू पाई आर का मान, तो ये आया था पंद्रह दशमलव नौ छः, तो टू पाई आर की जगह हमने लिख दिया पंद्रह दशमलव नौ छः, बीस का बीस बटा तीन सौ साठ, इसको कैलकुलेट किया तो जीरो दशमलव आठ आठ सेंटीमीटर इसका आंसर प्राप्त होता है।
अब अगले जो स्टेप में है विभिन्न अक्षांश वृत्तों की भूमध्य रेखा से दूरी, तो इसके लिए एक टेबल यूज करेंगे। ये विभिन्न अक्षांश वृत्तों की भूमध्य रेखा ज्ञात करने के लिए ये टेबल यूज करेंगे। तो इसमें आपको 20 डिग्री का मान लेना है जो 0.356 आ रहा है। 20 के बाद में 20 20 का अंतराल है, 20 40 का मान लेना है, 60 का लेना है और 80 डिग्री का मान आपको इस सारणी में से लेना है। कृपया इसका स्क्रीनशॉट ले लेवें जिससे आपको आगामी गणना में कोई तकलीफ न हो। मैंने उस टेबल से आवश्यक मान 20, 40, 60 और 80 अक्षांश वृत्त के ले लिए हैं। तो इसमें ये दे रखा है 20 डिग्री का मान ये था जीरो दशमलव पाँच तीन पाँच छः, जीरो दशमलव तीन पाँच छः गुणा आर, ये सूत्र था। तो आर आपने पहले निकाली थी, ये आर सर्वप्रथम निकाली थी दो दशमलव पाँच चार सेंटीमीटर। तो मैंने आर का मान यहाँ रख दिया है और इसको गुणा करेंगे तो ये आ रहा है, आप जैसा कि देख पा रहे हैं जीरो दशमलव नौ जीरो। तो इसकी गणना मैं लिख रहा हूँ जीरो दशमलव नौ जीरो सेंटीमीटर। इसी प्रकार 40 डिग्री है उसका मान लिख दिया और इसको आर से गुणा करने पर कितना आएगा मैं कैलकुलेट कर रहा हूँ। ये इतना आया है, मैं इसको लिख देता हूँ। 60 वाला भी ये इतना आया है तीन दशमलव तीन चार सेंटीमीटर, इसको भी लिख दिया जाएगा। 80 अक्षांश वृत्त की भूमध्य रेखा से दूरी मैंने कैलकुलेट कर ली है, वो इतनी है छः दशमलव एक आठ, इसको लिख दिया जा रहा है छः दशमलव एक आठ सेंटीमीटर। इस प्रकार हमारा गणना कार्य पूरा हो गया। हम प्रक्षेप बनाना स्टार्ट करते हैं। एक अन्य कागज पर मर्केटर प्रक्षेप बनाने के लिए भूमध्य रेखा की लंबाई आपको ध्यान है जो क्वेश्चन में आई थी, यहाँ देखिएगा भूमध्य रेखा की लंबाई आई थी पंद्रह दशमलव नौ छः नौ छः सेंटीमीटर। तो यहाँ इस पर अंकन कर देते हैं स्केल की सहायता से, ये पंद्रह दशमलव नौ छः सेंटीमीटर और यहाँ अंकित कर देते हैं ए बिंदु और यहाँ बी बिंदु है। अब इस के इस बिंदु में दिए मतलब दिए गए अंतराल यानी बीस डिग्री पर दो संलग्न के देशांतर रेखाओं के बीच की दूरियां हमें प्राप्त हुई थी जीरो दशमलव आठ आठ सेंटीमीटर के प्रकार में चाप भरकर काटते हैं और ये लग ये अठारह चाप आएंगे। कैसे आएंगे? क्योंकि तीन सौ साठ डिग्री में अंतराल का भाग देंगे, अंतराल हमारा बीस है ना, तो बीस का भाग देंगे तो ये आता है अट्ठारह। तो अट्ठारह देशांतर लाइनें इस में बन जाएगी और इससे आप काटेंगे तो भी अठारह लाइन हमें प्राप्त होगी। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे यहाँ मैंने प्रकार को पॉइंट आठ आठ सेमी यानी नौ एम एम से कम खोल लिया है और इस भूमध्य रेखा पर इक्वेटर पर आपको चाप मारने हैं। इसके चाप मारने हैं इस प्रकार आपके काउंट करते हुए चाप मारे, दो तीन चार दस ग्यारह, ये अठारहवां चाप है। जब आप इसको सही खोलोगे तो बराबर चाप प्राप्त होंगे, कम ज़्यादा हो सकते हैं तो थोड़ा प्रकार को कम ज़्यादा करके इसके अठारह टुकड़े करने हैं। अब ए बिंदु पर चांदे की सहायता से, डी की सहायता से नब्बे डिग्री का कोण बनाना है। ये दोनों तरफ ही बनाना है, उत्तरी अक्षांश और दक्षिणी अक्षांश, उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध। इस प्रकार एक लाइन खींच दे नब्बे डिग्री की, जिसको सी और डी अंकित कर देवे। इसी प्रकार यहाँ भी नब्बे डिग्री का कोण बी पर बना लेवे। तो यहाँ डी और यहाँ लिख दे ई और यहाँ अंकित कर दे एफ अंकित कर देवे। अब ये चौथी स्टेप है विभिन्न अक्षांश वृत्तों की भूमध्य रेखा से दूरी। तो इसमें ए में बीस डिग्री अक्षांश वृत्त की दूरी दे रखी है, ये जीरो दशमलव नौ जीरो प्रकार खोलने में इस प्रकार आप यह डिवाइडर है, इसको खोलने में और आपको उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध में चाप मारना है। यह है ए बिंदु से आपको यहाँ से ये 20 डिग्री का निरूपण हो जाएगा दोनों तरफ, और इस तरफ भी बी बिंदु पर भी मार ले में जिसे लाइन एकदम स्ट्रेट सही प्राप्त हो इस प्रकार, और इनको आपस में मिला देवे, इस प्रकार इसको मिला देवे। तरफ 20 डिग्री अक्षांश वृत्त की रचना कर देवें, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। उत्तरी गोलार्ध में भी और साथ साथ दक्षिणी गोलार्ध में भी इसकी रचना कर देवें। यहाँ बी बिंदु को मैंने अंदर लिख दिया है और यहाँ इसको मिटा रहा हूँ बी को, और यहाँ लिख दीजिएगा जीरो डिग्री, यहाँ है बीस डिग्री उत्तरी गोलार्ध और बीस डिग्री दक्षिणी गोलार्ध। अब अगला चाप चालीस डिग्री के लिए लेना है, तो इसमें बी बिंदु है, इसमें प्रकार खोलना एक दशमलव नौ तीन सेंटीमीटर। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे मैंने चालीस डिग्री अक्षांश वृत्त के लिए चाप खोला है एक दशमलव नौ तीन सेंटीमीटर का ये। और अब इसमें खास बात यह है इसमें कि चाप आपको ए बिंदु से ही मारना है, यहां से नहीं। कहने का मतलब है बी से मारना है, बीस डिग्री से आगे नहीं मारना है। बीस पर प्रकार की नोक नहीं रखनी है, बी पर ही और ए पर ही, दोनों पर हमेशा यही नोक रखनी है। और जो चाप आपने भरा है एक दशमलव नौ तीन का, दोनों गोलार्ध में चाप मारना है। इसमें यह सबसे बड़ी बात यही है, नहीं प्रक्षेप बहुत बड़ा बन जाएगा और गलत भी होगा। बी बिंदु पर मैंने रखा है, देखा आप देख पा रहे होंगे ये उत्तरी गोलार्ध के लिए, और बी बिंदु को रखकर मैंने दक्षिण गोलार्ध के लिए यहाँ चाप मारा है, और इसको आप मिला दीजिएगा। तो यहाँ चालीस डिग्री अंकन कर दीजिएगा और यहाँ भी चालीस डिग्री। मेरे चैनल की ये विशेषता है कि यह वीडियो जो लाइव बनाया जाता है, आपने देखा होगा अन्य बोर्ड पर बनाकर समझा रहे हैं, उससे पूरा समझ में नहीं हो रहा हो पाता है, कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हो पाता है। इसके लिए मेरे चैनल को आप ज़रूर सपोर्ट कीजिएगा। अगला चाप हम मारते हैं। अगला चाप साठ डिग्री अक्षांश वृत्त की भूमध्य रेखा से दूरी तीन दशमलव तीन चार सेंटीमीटर का हमने चाप भर लिया है, आप देख पा रहे होंगे। और मैंने ये चाप भर लिया है। मैंने ये 60 डिग्री अक्षांश वृत्त की भूमध्य रेखा से दूरी तीन दशमलव तीन चार सेंटीमीटर का चाप भर लिया है और अब मैं चाप मार रहा हूं। तो ये ए पर ही नोक रखनी है, आगे पीछे नहीं रखनी है। दोनों तरफ नॉर्थ और साउथ में चाप काट दीजिएगा। यहाँ भी आप देख पा रहे हैं होंगे, बी बिंदु पर भी वैसी क्रिया करनी है। और इसको आप आराम से बड़ी इत्मीनान से मिला सकते हैं। और यहाँ आप साठ डिग्री नॉर्थ और साठ डिग्री साउथ है अंकित कर दीजिएगा। और लास्ट में बचा चाप है, आप देख पा रहे होंगे, ये खोलना है छः दशमलव एक आठ सेंटीमीटर का। मैंने छः दशमलव एक आठ सेमी का चाप भर लिया है। पुनः ए बिंदु से मैंने चाप मार काटा है और बी बिंदु से चाप काटा है और बी बिंदु से ए की तरफ और एफ की तरफ मैंने चाप मार दिया है और इसको मैं मिला दूंगा अभी। और यहाँ 80 डिग्री का अंकन कर दीजिएगा और यहाँ भी 80 डिग्री अंकन कर दीजिएगा। तो ये है साउथ पोल, यहाँ साउथ पोल है और यहाँ हो जाएगा आपको नॉर्थ पोल। आप थोड़ा देख पा रहे होंगे कि यहाँ से चौड़ा दिखाई दे रहा है और यहाँ संकड़ा, ये कैमरे की वजह से दिखाई दे रहा है, जैसे कि आप अनुभव कर पा रहे होंगे, ये कैमरे की वजह से दिखाई दे रहा है, जबकि ऐसा नहीं है। अब आप, हमने अक्षांश वृत्त बना दिए उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध में। अब जो ये देशांतर है, इस रेखाओं का भी निरूपण साथ साथ में कीजिएगा। अक्षांश लाइनें खींचने के लिए एक, सॉरी, देशांतर लाइनें खींचने के लिए एक मैं ट्रिक बता देता हूँ। तो आपने जो चाप मारा था पहला, इतना चाप खोला था ना, ये चाप दे रहे, इसके बराबर चाप खोल लीजिएगा। और आप जो ए बी पर 18 चाप मारे थे ना, उसी प्रकार आपको क्या करना है, ये सी ई लाइन है, इस पर भी 18 चाप मार लें, जिससे आपको देशांतर लाइनें बनाने में आसानी रहेगी। यहाँ इस प्रकार एक, दो, तीन, और इस प्रकार हम इनको आपस में मिलाकर देशांतर लाइनें आराम से खींच सकते हैं, नहीं तो लाइनें टेढ़ी मेढ़ी टेढ़ी मेढ़ी होने का भय रहता है।
इस प्रकार आप अठारह चाप मार लें और आपस में इसको मिला देवें। इस प्रकार ये देशांतर लाइनें हैं। इस प्रकार देशांतर लाइनें आप निर्माण आसानी से कर सकते हैं। नहीं तो इस प्रकार ये ट्रिक नहीं आजमाएंगे तो आपकी लाइनें टेढ़ी मेढ़ी हो जाएगी। इस प्रकार ये मर्केटर प्रक्षेप है, इसमें देशांतर लाइनें मैंने दर्शा दी है और इसमें अब अंकन कर देते हैं, जो शेष कार्य रहा है नाम वगैरह लिख देते हैं। इस प्रक्षेप की अब पहचान सुन लें, आइडेंटिफिकेशन क्या है। देशांतर रेखा भी सरल परस्पर बराबर और समांतर होती है। ये देशांतर रेखाएं जो बनाई थी मैंने वो बराबर होगी जैसा कि आप देख पा रहे हैं, और समांतर भी होगी। और जो अक्षांश वृत्त है इस प्रकार बनाए थे ना, ये दस बीस बीस तीस चालीस बीस चालीस साठ अस्सी डिग्री, वो भी क्या होते हैं, सरल होते हैं, परस्पर बराबर होते हैं और समांतर होते हैं। अक्षांश वृत्त और देशांतर वृत्त है जो है वो समकोण पर काटते हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ समकोण बनता है। तो इसकी यह पहचान है, इसे आप आसानी से पहचान सकते हैं। इसका उपयोग ग्लोब पर किन्हीं दो बिंदुओं के बीच की न्यूनतम दूरी को उन बिंदुओं से होकर जाने वाले ग्रेट सर्किल के सहारे माप कर भी ज्ञात किया जा सकता है। मर्केटर प्रक्षेप पर जो ग्रेटर सर्किल है की आकृति वक्राकार होती है। ये वक्र उत्तरी गोलार्ध में उत्तर की ओर तथा दक्षिणी गोलार्ध में दक्षिण की ओर झुके होते हैं। यह एक इसमें ध्यान देने की बात है, जो देशांतर जो रेखाएं हमने अंकित की थी, हमने चाप अठारह मारे थे लेकिन लाइनें उन्नीस होगी। पहले गिन लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस। तो उन्नीस कैसे होगी? तो हमने यहाँ से प्रकार का नोक नोक रखा और चाप मारा था एक दो तीन, तो इसमें पहले को गिना नहीं था, तो ये अठारह तो चाप हो जाएंगे और एक ये लाइन एक्स्ट्रा हो जाएगी, तो ये उन्नीस लाइनें होगी। तो इस प्रकार ध्यान रखना है, इसमें लाइनें उन्नीस होगी और ये पट्टियां होगी अठारह, जो आप गिन सकते हैं। अब इसका हम नामांकन कर देते हैं।
ये जीरो डिग्री है। और अब ईस्ट के अंदर चलते हैं तो अंतराल आप बीस बीस का था तो ये बीस डिग्री, ये चालीस डिग्री, साठ, अस्सी और ये एक सौ अस्सी डिग्री ईस्ट पूर्व हो जाएगा। इसी प्रकार आपको वेस्ट में भी बीस डिग्री, चालीस डिग्री, साठ डिग्री और एक सौ अस्सी डिग्री ये हो जाएगा वेस्ट। इसको मैं डब्लू से लिखूंगा। तो इस प्रकार हम ये मर्केटर प्रक्षेप है, इसमें एक इक्वेटर और लिख देते हैं। ये भूमध्य रेखा का अंकन हमने कर दिया है। इस प्रकार आप मर्केटर प्रक्षेप बना सकते हैं। नीचे मापनी भी लिखना अति आवश्यक है। इस प्रकार हम मापनी यानी स्केल है वो अंकन कर देते हैं। आपका बहुमूल्य हमें प्रदान करने के लिए, हमें देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद एवं आभार। यदि हमारा प्रयास आपके समझ आ रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें इसी प्रकार के वीडियो पाने के लिए। साथ ही अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर कीजिएगा, जिससे वो, वो भी इस प्रकार के वीडियो देखकर अपना ज्ञान वर्धन कर सके। आपका सहयोग बना रहेगा ऐसी आशा करते हैं। यदि कोई बात समझ में नहीं आ रही है तो वीडियो के कमेंट बॉक्स जो वीडियो चल रहा है उसके नीचे दस वीडियो स्क्रॉल कीजिए, उसके नीचे कमेंट बॉक्स आ जाएगा, उसमें आप अपना क्वेश्चन क्यूरी लिख सकते हैं और उसका उत्तर शत प्रतिशत देने का प्रयास किया जाएगा। वीडियो देखने के लिए पुनः धन्यवाद।